हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study number one में। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का स्टडी नंबर वन के यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों जैसा कि हमने मध्यकालीन भारत का यानी मिडाइल Medieval history का आ, सीरीज को कंटिन्यू किया हूँ, जिसमें कि हमने आ, पूरे सिलेबस को बताया हूँ कि किस प्रकार से सिलेबस को कंप्लीट करूँगा, उसी के बेस पर हमने चल रहा हूँ। और इसके पहले हमने पूरे सल्तनत काल को एक बार एक नज़र में देख लिया हूँ कि किस प्रकार से सल्तनत काल में कितने वंश थे और किस प्रकार से उनको देखा गया था। और आज हम उसी सीरीज को कंटिन्यू करता हूँ और आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे गुलाम वंश की कहानी, पूरी गुलाम वंश की कहानी, किस प्रकार गुलाम वंश था और किस प्रकार से गुलाम वंश ने अपना राज्य किया। तो दोस्तों चलिए हम लोग शुरू करते हैं। बट उसके पहले बोलूँगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और हो सकेगा तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और लाइक करके चलिएगा, चलते हैं। तो दोस्तों जैसा कि हम आपने जानते हैं कि मोहम्मद गौरी के भारत जाने से पहले उन्होंने दो लोगों को, Qutb-ud-din Aibak को और बख्तियार खिलजी को भारत पर अपना शासन मतलब कि शासनकर्ता को नियुक्त किया था, जिनमें कि हम लोग कुतुब बख्तियार खिलजी को बिहार और बंगाल वाला इलाका मिला था और Qutb-ud-din Aibak को दिल्ली वाला हिस्सा मिला था। तो दोस्तों उसी के संबंध में हम लोग चलेंगे, यही Qutb-ud-din Aibak मिल कर के इसका गुलाम वंश की स्थापना करते हैं। गुलाम वंश, इसे गुलाम वंश भी कहा जाता है और दास वंश भी कहा जाता है या फिर मामलुक वंश भी कह सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के वीडियो को शुरू करते हैं, कंटिन्यू करते हैं और आप वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और आशा ना बल्कि विश्वास करता हूं कि आपको ये वीडियो बहुत बेहद पसंद आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और इसमें कि जो भी टॉपिक रहेंगे आपको पूरे पूरे के पूरे ध्यान में हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम लोग बताए हैं कि Qutb-ud-din Aibak 1206 से लेकर के 1210 ईस्वी तक इनका कार्यकाल या शासन था। तो दोस्तों इनके विषय में हम लोग थोड़ा सा जान लेते हैं कि यही Qutb-ud-din Aibak है जो कि गौरी का विश्वासी दास या फिर कह सकते हैं सेनापति था, दास या सेनापति भी कह सकते हैं, दास या सेनापति भी कह सकते हैं। गौरी का विश्वासी दास या सेनापति था। और फिर कहा जाता है इनके जन्म के संबंध में कि ये वह एक कर्क जनजाति के थे, यानी कि इनका जो जनता जनजाति था वह कर्क जनजाति था। और इन देखिए इनको क्या है, इनको बचपन में निशापुर के एक काजी ने दास के रूप में खरीद लिया था। यानी कि Qutb-ud-din Aibak को जब बचपन में थे यानी कि छोटे थे तो उनको निशापुर के एक काजी ने दास के रूप में खरीदा था।
और फिर देखिए यहाँ पर कि ऐबक दास वंश का संस्थापक बना, यानी कि ऐबक ने दास वंश कर लीजिए या फिर गुलाम वंश कर लीजिए या फिर मामलुक वंश भी कह सकते हैं। तो दास वंश का इन्होंने संस्थापक बना, कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और देखिए एक पॉइंट यहाँ पर इंटरेस्टिंग है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुबुद्दीन ऐबक ने अपनी राजधानी कौन कहाँ चुनी? लाहौर में। यानी कि अपनी राजधानी कहाँ थी? इनकी राजधानी कहाँ थी? इनकी राजधानी लाहौर। लाहौर वर्तमान वहीं पाकिस्तान, पाकिस्तान लाहौर, मतलब लाहौर पाकिस्तान में पड़ता है। तो चलिए इनकी राजधानी कहाँ थी? लाहौर थी, यानी कि पाकिस्तान में थी। और इन्होंने ऐसा नहीं है कि इन्होंने दिल्ली पर दिल्ली से आकर राज किया, नहीं, ऐसा नहीं है। इन्होंने पाकिस्तान में लाहौर से राज करना प्रारंभ करते हैं। और देखिए सुल्तान की उपाधि धारण किए बिना शासन किया था कौन? कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक ने आ, सुल्तान की उपाधि धारण नहीं किया। क्यों नहीं किया ये तो वही जानते हैं कि हमने क्यों नहीं किया, बट इन कहा जाता है कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने आ, सुल्तान की उपाधि नहीं धारण किया। बेसिकली कहा जाता है कि कोई भी यदि शासन पर मतलब कि इस वंश के शासक करता थे तो कहा जाता है कि इन कोई भी यदि शासन पर बैठता है तो वह सुल्तान की उपाधि धारण करता है। किससे? खलीफा से सुल्तान की उपाधि धारण करता है। लेकिन कुतुबुद्दीन ऐबक ने कोई सुल्तान की उपाधि धारण नहीं किया, बल्कि इन्होंने अपने से ही माना था कि हम सुल्तान हुए हैं, यानी कि अपना स्वयं से उपाधि इन्होंने ले लिया था। और देखिए कुतुबुद्दीन ऐबक जो था वो बहुत ही दानी प्रवृत्ति का था। कुतुबुद्दीन ऐबक ने बहुत दानी प्रवृत्ति का था और इसी दानी प्रवृत्ति के कारण उसे लाख बख्श कहा जाता था। यानी कि कुतुबुद्दीन ऐबक एक बहुत दानी प्रवृत्ति का था और इसी दानी प्रवृत्ति के कारण लाख बख्श इसे कहा जाता था। तो एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि लाख बख्श किसे कहा जाता है, तो आप लोग बताएंगे कि लाख बख्श कुतुबुद्दीन ऐबक को कहा जाता है। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये बहुत दानी प्रवृत्ति का था। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि कुतुबुद्दीन उसे लाख बख्श कहा जाता है, यानी कि कुतुबुद्दीन को लाख बख्श कहा जाता है। और इन्होंने दो मस्जिद का निर्माण करवाया। कौन कौन सी मस्जिद? कुव्वत उल इस्लाम, कहाँ पे इन्होंने निर्माण करवाया? अजमेर में। अजमेर में कुव्वत उल इस्लाम का निर्माण करवाया। और दिल्ली में, दिल्ली में यहाँ आप देख सकते हैं अड्ढा कुव्वत उल इस्लाम का निर्माण दिल्ली में करवाया, सॉरी मिस्टेक हो गया, कुव्वत उल इस्लाम का निर्माण दिल्ली में करवाया। और अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़े का निर्माण करवाया। अढ़ाई दिन, दिन का झोपड़ा, झोपड़े से समझ में आया होगा कि मड़े या झोपड़ी के थी, ऐसा नहीं हो सकता। ये मस्जिद का नाम है अढ़ाई दिन का झोपड़ा। बेसिकली इस, इसको बनाने में मात्र अढ़ाई दिन का ही टाइम लगा था। तो इन्होंने दिल्ली में कुव्वत उल इस्लाम दिल्ली में कुव्वत उल इस्लाम, अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा इन्होंने निर्माण करवाया। और कहा जाता है कि इन्होंने ही कुतुबुद्दीन कुतुब मीनार का निर्माण करवाया। किन्होंने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने ही कुतुब मीनार का निर्माण करवाया। कहाँ पे? दिल्ली में। अब अभी देखेंगे कि इसको पूरा किसने करवाया। इन्होंने केवल निर्माण नहीं करवाया, सॉरी निर्माण नहीं करवाया, इन्होंने केवल नींव रखी थी और निर्माण कोई दूसरा करवाता है, अभी उसको भी देखेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि दिल्ली में कुव्वत उल इस्लाम का निर्माण करवाया और अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा का निर्माण करवाया। बेसिकली ये कोई झोपड़ा या टूटी फूटी की मड़ई नहीं है, बल्कि यह क्या है, एक प्रकार का मस्जिद है। दिल्ली में कुव्वत उल इस्लाम, अजमेर में अढ़ाई दिन का झोपड़ा। और देखिए दिल्ली में ही कुतुब मीनार की नींव रखी थी। किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। और कहा जाता है कि 1210 ईस्वी में इनकी मृत्यु हो जाती है। कैसे मृत्यु हो जाती है? चौगान खेलते समय। इनके संबंध में कहा जाता है कि इन्होंने चौगान घोड़े पर खेला करते थे, घोड़े से चौगान खेला करते थे। तो कहा जाता है कि इनकी जो कह सकते हैं कि इनके मृत्यु के संबंध में दो चार पंक्तियाँ यानी कि दो चार अफवाह भी कह सकते हैं या फिर दो चार कहानियाँ भी कही जाती है। क्या है कि इन्होंने घोड़े पर बैठकर चौगान खेला करते थे। चौगान खेलते समय इनकी जो लुंगी थी वो किसी प्रकार से खुल गई, उसको बांधने के लिए बांध रहे थे और घोड़े अचानक से अगला पैर उठाया और उठाने के पश्चात में इन्होंने पीछे की तरफ गिर गए, जिससे कि इनकी मृत्यु हो गई। तो दोस्तों ये थी कुतुबुद्दीन ऐबक की कहानी पूरी। और इनका 1210 ईस्वी में मृत्यु हो जाता है जी। और इनका मिट्टी यानी कि इनका शव को कहाँ पे दफनाया जाता है तो आगरा में। आप आगरा को जानते होंगे, आगरा आप अभी घूमने के लिए भी गए होंगे, तो वहीं आगरा में इनके, इनको दफनाया गया है। और 1210 ईस्वी में मृत्यु हो गई थी। क्यों मृत्यु हो गई थी? चौगान खेलते समय घोड़े से गिरकर। किससे? घोड़े से गिरकर। तो चलिए दोस्तों, कुतुबुद्दीन ऐबक की कहानी पूरी फाइनली कंप्लीट होती है। इनका कार्यकाल 1206 ईस्वी से लेकर 1210 ईस्वी तक रहता है। तो I hope, उम्मीद करता हूँ कि आपको इनसे एक भी क्वेश्चन को, और इनसे एक, इनसे एक भी क्वेश्चन आपसे नहीं छूटेगा और आप ध्यानपूर्वक देखे होंगे। तो, तो चलिए दोस्तों, इनके बाद में आप जानते हैं कि इनका पुत्र आराम शाह राजगद्दी पर बैठता है। इनको मरने के पश्चात में अब इनका मृत्यु तो अटेंडम में हो जाता है, बहुत जल्दी ही हो जाता है, तो उस समय योग्य शासक को खोजना मुश्किल पड़ जाता है, तो इनका पुत्र ही इनके स्थान पर शासक बन जाता है।
Qutb-ud-din Aibak के स्थान पर। Qutb-ud-din Aibak के स्थान पर 1210 ईस्वी में शासक बन जाता है, जो कि इनका पुत्र ही था। इनका क्या था? पुत्र ही था। 1210 ईस्वी में शासक बन जाता है। लेकिन 1210 ईस्वी में इनका शासक बन जाता है, लेकिन इनका एक दास, दास कह लीजिए या दामाद कह लीजिए, कौन है? शमसुद्दीन Iltutmish. ये क्या है? Qutb-ud-din Aibak के दास हैं। Qutb-ud-din Aibak के दास हैं शमसुद्दीन Iltutmish. और इनका कार्यकाल आप जान लीजिए, पहले बता दे रहे हैं 1210 ईस्वी से लेकर 1236 ईस्वी तक। यानी कि इनका जो सम आराम शाह, आराम शाह नहीं, हाँ आराम शाह है, इनका कार्यकाल कितना है? इनका सात आठ महीने के करीब में इनका कार्यकाल होता है। और उनके कार्यकाल के दौरान ही इन्होंने आ, कौन, शमसुद्दीन Iltutmish ने ही अपना कार्यकाल प्रारंभ कर लिया था। देखिए इनके संबंध में कहा जाता है कि आराम शाह लाहौर से अपनी राजधानी मानते हैं, लाहौर से राज करना चाहते हैं, बट Iltutmish भी राज करना चाहता था। तो Iltutmish ने अपनी राजधानी लाहौर न बनाते हुए अपनी राजधानी दिल्ली में बनाई। क्यों दिल्ली में बनाई आपको तो पूरा कंफर्म हो गया होगा, क्योंकि दिल्ली अजमेर में, सॉरी लाहौर में आराम शाह राजगद्दी पर बैठा था, तो अब अजमेर लाहौर में तो Iltutmish बैठ नहीं सकता क्योंकि वहाँ पर कोई और राजगद्दी पर बैठा है। तो इन्होंने अपनी राज अपनी राजधानी लाहौर न बनाते हुए दिल्ली में बनाई। तो एक क्वेश्चन यहाँ से बनता है कि पूरे गुला पूरे सल्तनत काल में सर्वप्रथम अपनी राजधानी दिल्ली कौन स्थानांतरित किया? तो आप खटाक से ही बता सकते हैं कि किसने, Iltutmish ने, शमसुद्दीन Iltutmish ने। यहाँ पर देख सकते हैं इनका कार्यकाल 1210 से 1236 ईस्वी तक रहता है। तो दोस्तों इनके संबंध में चलते हैं कि यह Qutb-ud-din Aibak का दास व दामाद था। कौन था? Qutb-ud-din Aibak का दास, दास और दामाद दोनों था। और क्या है, उसने खलीफा से सुल्तान की स्वीकृति ली। देखिए जो Qutb-ud-din Aibak हैं, Qutb-ud-din Aibak हैं, उन्होंने कोई भी उपाधि, कोई भी आ, सुल्तान से उपा सॉरी कोई भी खलीफा से सुल्तान की उपाधि नहीं ली, बट इन्होंने क्या किया कि सर्वप्रथम सुल्तान की उपाधि ली। किससे? खलीफा से। खलीफा से सुल्तान की उपाधि ली तो खलीफा ने इनको एक प्रकार की उपाधि और दी। उस उपाधि का क्या नाम है? खिलवत। खिलवत नामक उपाधि खलीफा ने इनको दी। कौन? सुल्तान की उपाधि लेते समय। तो चलिए चलिए दोस्तों आगे की ओर बढ़ते हैं। और इन्होंने, हमने बता चुका हूँ कि इन्होंने अपनी राजधानी दिल्ली ट्रांसफ़र किया। क्यों दिल्ली ट्रांसफ़र किया, इससे तो आप वाकिफ हो चुके होंगे। चलिए तो आगे चलते हैं अगले पॉइंट की ओर। वास्तविक संस्थापक माना जाता है। वास्तविक संस्थापक के संबंध में कहा जाता है कि Qutb-ud-din Aibak जो हैं उन्होंने पूरे गुलाम वंश का संस्थापक हैं। लेकिन यदि बात आती है वास्तविक संस्थापक की, तो वास्तविक संस्थापक Qutb-ud-din Aibak नहीं माने जाएंगे। क्यों नहीं माने जाएंगे? क्योंकि उनका कार्यकाल मात्र चार साल का था और चार साल में ऐसा कोई भी काम बहुत अच्छे तरीके से नहीं कर पाए, तो उनको क्या पूरी गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक नहीं माना जाता है, बल्कि वास्तविक संस्थापक शमसुद्दीन Iltutmish को माना जाता है। क्योंकि इनका कार्यकाल इनका कार्यकाल 1210 से लेकर 36 यानी कि 26 साल इनका कार्यकाल रहता है। तो 26 साल के कार्यकाल में यानी कि इनका सबसे अधिक लंबा कार्यकाल रहता है, इसलिए इन्हें पूरे गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। और ये किसके वजह से माना जाता है, इनका बताने वाले यानी कि वास्तविक संस्थापक किनके अनुसार माना जाता है, तो ईश्वरी प्रसाद के अनुसार माना जाता है। यानी कि आपको ऑप्शन में पूछ सकता है कि गुलाम वंश का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है, तो आप बताएंगे वास्तविक संस्थापक Iltutmish को माना जाता है। लेकिन आप पूछेगा प्रश्न में कि किसके अनुसार माना जाता है, तो ईश्वरी प्रसाद के अनुसार वास्तविक संस्थापक माना जाता है। अब यहाँ देखिए अगला पॉइंट की ओर बढ़ते हैं, इक्ता प्रथा चलाई। इक्ता प्रथा यानी तुर्कान ए चिहलगानी। अब देखिए तुर्कान ए चिहलगानी होता क्या है दोस्तों, मेरे पढ़ाने का मकसद यही होता है कि आपको कंसेप्ट क्लियर कराएं, आपको एक एक शब्द का संक्षिप्त अर्थ बताएं। तो देखिए अब यहाँ पर आ गया तुर्कान ए चिहलगानी। तुर्कान ए चिहलगानी का मेन अर्थ ये होता है कि 40-40 सरदारों का एक समूह बनाना। क्या तुर्कान ए चिहलगानी का मतलब 40-40 सरदारों का, 40-40 सरदारों का एक समूह बनाना। और उस समूह में क्या होता है कि वह पूरे मतलब कि वह पूरे कार्यकाल को एक आसानी रूप से देखा करते हैं। यानी कि जो 40 सरदार थे ये पूरे कार्यकाल को यानी कि पूरे जो भी ये यदि कहीं दिक्कत होती थी तो वहीं तुर्कान चहलगानी के सदस्य क्या करते थे। अगले पॉइंट की ओर बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है शुद्ध अरबी का सिक्का और चांदी टंका, शुद्ध अरबी का सिक्का चलवाया, जिनमें कि चांदी का टंका और तांबा का जीतल नामक सिक्का चलवाया। अब देखिए यानी कि इनके कह सकते हैं एक प्रकार से ससुर भी लगेंगे कौन, Qutb-ud-din Aibak, किसके, Iltutmish के। यानी कि इनके कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो कुतुब मीनार का नींव रखवाया था उसको पूरा किसने करवाया, Iltutmish ने। कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार का नींव दिल्ली में रखवाया और इन्होंने उसको पूरा करवाया Iltutmish ने। तो चलिए दोस्तों, यहाँ तक क्लियर हो चुका होगा। आगे चलते हैं। Qutb-ud-din Aibak का कार्य पूरा करवाया। इनके शासनकाल में मंगोल का आक्रमण होता है। मंगोल का आक्रमण कहाँ होता है? उत्तरी पश्चिमी सिंध में। उत्तरी पश्चिमी सिंध में मंगोल का आक्रमण होता है और उस मंगोल का आक्रमण कहा जाता है कि इनके ही शासनकाल से ही प्रारंभ होता है, Iltutmish के ही शासनकाल से प्रारंभ होता है। तो आप यहाँ पर देख लीजिएगा, एक दो नंबर में शायद पूछ लिया जाएगा। Iltutmish के बाद इनका पुत्र रुकुनुद्दीन फिरोज शाह गद्दी पर बैठ जाता है। अब अब यहाँ से एक पॉइंट को बहुत ध्यान से देखिएगा कि Iltutmish जो था, Iltutmish के दो, एक पुत्र और एक पुत्री थी। कौन कौन? एक पुत्र और एक पुत्री थी। पुत्र का नाम था रुकुनुद्दीन फिरोज शाह, इन पुत्र का नाम था, और पुत्री का नाम था Razia Sultana. आप यहाँ पर देख सकते हैं, पुत्री का नाम था राजिया सुल्तान। तो
जाए लगा ना तो बंद कर दिया मूल्य निकाल दिया।
हो गया। तो पुत्र का नाम रुकनुद्दीन फिरोज शाह और पुत्री का नाम राजिया सुल्तान था। तो इनके संबंध में कहा जाता है कि जो Iltutmish था, Iltutmish ने अपने मरने से पहले अपनी पूरी राजगद्दी को रुकनुद्दीन फिरोज शाह नहीं सॉरी राजिया सुल्तान के नाम कर दिया था। लेकिन इनके मरने के बाद में आ, इनके दरबारी जो थे या फिर Iltutmish को चाहने वाले थे या फिर इनको रुकनुद्दीन फिरोज को चाहने वाले थे, तो इनको गद्दी पर बैठा दिए। अब राजिया सुल्तान नाराज़ हो गई, राजिया सुल्तान नाराज़ हो गई। अब कहा जाता है छत्तीस में रुकनुद्दीन फिरोज शाह गद्दी पर बैठते हैं और राजिया सुल्तान ने भी नाराज़ हो गई और उन्होंने भी और दूसरे शासकों की मदद से इनकी हत्या करवा दी रुकनुद्दीन फिरोज शाह को। किसने? राजिया सुल्तान को। अब बेस अब हो गया, राजिया सुल्तान ने गद्दी पर बैठ जाती है, Iltutmish राजिया सुल्तान ने गद्दी पर बैठ जाती है। अब गद्दी पर बैठने के बाद में राजिया सुल्तान ने, चलिए अच्छा देख लेते हैं थोड़ा सा एक आध दो पॉइंट। हमने बताया क्या, Iltutmish के दो पुत्र, एक पुत्र और एक पुत्री थी। रुकनुद्दीन फिरोज शाह और गद्दी पर बैठ जाते हैं इनके मरने के बाद में। लेकिन इन्होंने मरने से पहले राजिया सुल्तान को अपनी पूरी राजगद्दी को सौंप दिया था। तो अब देखते हैं प्रथम मुस्लिम महिला शासिका बनी कौन? राजिया सुल्तान। 1236 से 1240 ईस्वी तक इनका कार्यकाल रहता है। तो इन्होंने प्रथम राज मुस्लिम शासिका, मुस्लिम महिला शासिका या फिर महिला शासिका बनी पूरी दिल्ली सल्तनत में, यानी कि पूरी सल्तनत काल में। और फिर क्या नीचे कि देखिए अब राज्य के संबंध में कुछ कहा जाता है कि राजिया ने याकूत के साथ कुछ उनका गहरा संबंध था। कहा जाता है कि प्रेम वैवाहिक संबंध भी था। किसके साथ? आ, याकूत के साथ। तो याकूत को रजिया सुल्तान ने एक, यहाँ पर देख सकते हैं कि अमीर ए अखूर की उपाधि, यानी कि अमीर ए अखूर का मतलब क्या होता है? घोड़े का सिपाही या घोड़े का आ, मालिक नियुक्त करना। तो राजिया ने याकूत को घोड़े का सिपाही या घोड़े का आ, मालिक नियुक्त कर दिया। और कहा जाता है कि यह राज किसी को शोभा नहीं देता था। किसी को क्यों नहीं देता था? क्योंकि जो याकूत था ये उच्च कुल का मुसलमान नहीं था, ये उच्च कुल का मुसलमान नहीं था, इसलिए सभी जो दरबारी थे उनको ये पसंद नहीं था। लेकिन राजिया ने अपनी घोड़े का नियुक्त इसको पदवी दे दिया, घोड़े का सिपाही पदवी दे दिया किसको? याकूत को। तो फाइनली होता क्या है, ये पूरे दरबार में शोभा नहीं देता है और कुछ दरबारी जाकर भटिंडा के सूबेदार से आग्रह करते हैं कि आप चढ़ाई कीजिए और आपके चढ़ाई में रजिया सुल्तान को हराने का प्रयास कीजिएगा और मैं आपको साथ दूंगा, मैं आपका साथ दूंगा। तो भटिंडा के सूबेदार अल्तुनिया ने, भटिंडा के सूबेदार अल्तुनिया ने आ, क्या किया कि रजिया सुल्तान पर आक्रमण किया और रजिया सुल्तान को बंदी बनाया और क्या किया, आ, इनको यहाँ से लेकर गया। रजिया सुल्तान ने देखती हैं कि अब हमारी गद्दी तो दो, कोई दूसरा ले लेता है, तो उन्होंने एक चालाकी की कि भटिंडा के सूबेदार अल्तुनिया से शादी कर ली, भटिंडा के सूबेदार अल्तुनिया से शादी कर ली, और जिससे कि अल्तुनिया और रजिया सुल्तान ने दोनों मिलकर और दिल्ली सल्तनत पर आकर हमला कर दिया। हमला करने के पश्चात में होता क्या है कि जब इन्होंने भटिंडा के सूबेदार ने और इसको रजिया सुल्तान को राजगद्दी से हटाया, यानी कि इसको कैद कर लिया और कैद करके अपने राज्य में ले गया, तब तक राजगद्दी खाली थी। तो उस राजगद्दी खा, उस खाली राजगद्दी में बहराम शाह ने अपना राजगद्दी पर बैठ जाता है और बहराम शाह के राजगद्दी पर बैठने के पश्चात में रजिया सुल्तान और अल्तुनिया ने दोनों आक्रमण करते हैं, जिससे कि वह दोनों मारे जाते हैं। तो अब फाइनली बन जाते हैं बहराम शाह, इनका राज्य चलने लगता है। तो आप देखेंगे कि इनके बाद रजिया सुल्तान के बाद ऐसा कोई भी शासक अब बहुत अच्छे तरीके से कार्यकाल, यानी कि बहुत अच्छे तरीके से शासन नहीं किया, यानी कि इन सभी के शासन में जैसे बहराम शाह हो गए, अलाउद्दीन महसूद मसूद शाह हो गए, नसीरुद्दीन महमूद हो गए, इन सभी के कार्यकाल में कोई ऐसा विशेष कार्य नहीं हुआ जिसको जिसको कि पढ़ना पड़े। तो चलिए दोस्तों, इनको थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं कि बहराम शाह जो हैं इनका कार्यकाल 1240 से 1242 ईस्वी में होता है। चलिए दोस्तों, थोड़ा सा भूल गए, थोड़ा सा रजिया सुल्तान के विषय में कहना चाहता हूँ कि रजिया सुल्तान ने राजगद्दी पर बैठा तो इन्होंने पर्दा प्रथा का अंत कर दिया और इन्होंने चोंगा और टोपी पहनना प्रारंभ कर दिया, जिससे कि इनके सभी दरबारियों को रास नहीं लगा और इन पर आक्रमण के लिए भटिंडा के सूबेदार अल्तुनिया से आक्रमण करवाने का प्रयास किया। तो अब उसके पहले हमने सभी को बता दिया हूँ कि किस प्रकार से हत्या हुई। तो अब फाइनली बहराम शाह राजगद्दी पर बैठ जाता है। क्यों राजगद्दी पर बैठ जाता है? क्योंकि अल्तुनिया ने अल्तुनिया ने रजिया सुल्तान को बंदी बनाकर ले गया था, तो राजगद्दी खाली थी, तो बहराम शाह बैठ जाता है। और बहराम शाह के बैठने के बाद में रजिया सुल्तान ने फिर आक्रमण करता है, लेकिन उनकी मृत्यु हो जाती है। तो अब फाइनली बहराम शाह बैठ जाता है और दो साल गद्दी पर बैठता है, लेकिन कुछ भी कार्य नहीं कर सकता है, यानी कि अयोग्य शासक होता है। फिर उसके बाद अलाउद्दीन महसूद शाह बैठते हैं, बयालीस से छियालीस ईस्वी तक बैठते हैं। उनके बैठने के बाद में नसीरुद्दीन महमूद शासक बन, बनते हैं और इनका कार्यकाल छियालीस से लेकर बारह सौ छियालीस से लेकर छाछठ ईस्वी तक रहता है। अब देखिए यहाँ से थोड़ा सा इंटरेस्टिंग पॉइंट बनता है कि जो नसीरुद्दीन महमूद शाह हैं, कहा जाता है, इनके संबंध में कुछ कहा जाता है कि जो Balban था, Balban आप जानते हैं, गयासुद्दीन Balban ना, ऐसे नाम था। तो देखिए इनके संबंध में कहा जाता है कि Balban जो था, इन्होंने अपनी पुत्री का विवाह किसके साथ कर दिया, उन बारह सौ उनचास ईस्वी में अपनी पुत्री का विवाह इनके साथ कर दिया, नसीरुद्दीन महमूद के साथ कर दिया, जिससे कि नसीरुद्दीन महमूद खां प्रसन्न होकर इनका एक उपाधि भी देते हैं। उस उपाधि का नाम है उलुग खां। कौन देते हैं? उलुग खां। उलुग खां का उपाधि देते हैं कौन? नसीरुद्दीन महमूद शाह। तो इनकी अपनी पुत्री का विवाह या अपनी बेटी का विवाह नसीरुद्दीन महमूद शाह से कर देते हैं कौन? Balban कर देते हैं। और कुछ दिन बाद उनसे राजगद्दी भी छीन लेते हैं। तो अब इनके संबंध में चलते हैं Balban के संबंध में कि इनका कार्यकाल बारह सौ छाछठ से लेकर बारह सौ सत्तासी ईस्वी के बीच में रहता है। और Balban वही आदमी है कौन, जो यहाँ पर देख रहे हैं ना, तुर्कान ए चेहलगानी, यहाँ देख रहे होंगे ना, तुर्कान ए चेहलगानी, यानी कि इसमें जो ये किसने करवाया था निर्माण, जो तुर्कान ए चेहलगानी का निर्माण आप यहाँ देख सकते हैं आ, किसके, Iltutmish ने तुर्कान ने चिहलगानी का निर्माण करवाया था, जिनमें 40 सदस्य थे। उसी 40 सदस्य में से एक था Balban. Balban ने फाइनली अब राजगद्दी पर बैठ जाता है। कब से बैठता है? छाछठ से लेकर बारह सौ छाछठ से लेकर बारह सौ सत्तासी ईस्वी के बीच में। और यह उसी चहलगानी तुर्कान ने चिहलगानी का एक सदस्य था। और इन नसीरुद्दीन ने उसे उलूग खां की उपाधि दी। क्यों दी? क्योंकि इन्होंने अपनी पुत्री का विवाह नसीरुद्दीन के साथ कर दिया था। अब देखिए, Balban ने रक्त एवं लौह की नीति अपनाई थी। अब एक क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि रक्त और लौह की नीति किसने अपनाई थी, तो आप बताएंगे कि रक्त एवं लौह की नीति Balban ने अपनाई थी। क्यों अपनाई थी? क्योंकि इन्होंने अपने ससुर या दामाद की मृत्यु कर दिया था, जिससे कि सभी दरबारी जो थे या सभी दरबार में जो लोग थे वे नाराज़ थे। तो वो लोग इनको मारने या इनको राजगद्दी से हटाने के लिए हमेशा तत्पर रहते थे। तो इन्होंने लौह एवं रक्त एवं लौह की नीति अपनाई, जिस नीति के तहत इन्होंने बताया कि यदि हमारे राज्य या हमारे संबंध में कोई भी आता है तो उसको काटने में हम पीछे नहीं हटेंगे, यानी कि हमारे रास्ते में जो भी आएगा उसको हम काटते छाटते आगे बढ़ते चले जाएंगे। अब नेक्स्ट है, उसने देवत्व के सिद्धांत को अपनाना। उन्होंने देवत्व के सिद्धांत को अपनाया या माना। अब दोस्तों देवत्व के सिद्धांत क्या है, देवत्व के सिद्धांत का फुल एक्सप्लेन करेंगे कि देवत्व का सिद्धांत क्या होता है। मेरा दोस्तों मैं बताता हूँ कि मेरा पढ़ाने का मकसद ये नहीं होता है कि केवल फैक्ट को रटवाना। मेरे पढ़ाने का मतलब ये होता है कि फैक्ट को याद किस प्रकार रखा जाए और फैक्ट को याद करने के लिए उसका मेन जड़ क्या होता है, उसका फुल एक्सप्लेनेशन, यानी कि उसके विषय में जितना भी आपको मालूम होता है वो उतना ही उसको याद करने में आसानी होती है। तो अब बात आती है देवत्व के सिद्धांत को अपनाया किसने, Balban ने। देवत्व का सिद्धांत ये होता है कि उन्होंने स्वयं को अल्लाह माना, यानी कि ईश्वर का प्रतिनिधि माना। दोस्तों इन्होंने अपने आप को अल्लाह या ईश्वर का प्रतिनिधित्व माना और इन्होंने आ, इन्होंने ईश्वर या अल्लाह का प्रतिनिधित्व माना, ये तो हो गया। आ, और इन्होंने बताया क्या, ये निरंकुश निरंकुशता का सिद्धांत, इन्होंने निरंकुशता का सिद्धांत माना। निरंकुशता का सिद्धांत का मतलब ये होता है कि यदि कोई इनके राज्य में या फिर इन, इन इनके राज्य को, को राज्य को करने में कोई दखल अंदाजी करता है तो वह इसको मारने में थोड़ा सा भी देर नहीं करेगा। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इतना तक समझ में आ गया होगा। अब इतना तक हो सकता है तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, क्योंकि थोड़ा सा कैमरा को घुमाएंगे तो आप स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे उम्मीद करता हूँ। तो अब चलिए थोड़ा सा कैमरे को घुमाता हूँ जिससे कि आपको पूरी तरह से दिखे। बस हो गया, इतना दिखा दे, देखिए अच्छा।
हाँ चलिए, दिख रहा है ना आपको, थोड़ा सा ऊपर फ्लैश लाइट मार रहा है। चलिए अच्छा, अब क्या है आगे नेक्स्ट पॉइंट में, नेक्स्ट पॉइंट में ये है कि उसने तुर्कान ए चहलगानी को समाप्त कर दिया। दोस्तों वही है Balban, वही है तुर्कान ए चहलगानी का सदस्य है, पर तुर्कान ए चहलगानी के सदस्य को समाप्त कर दिया। क्योंकि ये जानता था यदि तुर्कान ए चहलगानी रहेगा तो हमको राज करने में असुविधा होगी, तो इन्होंने तुर्कान ए चहलगानी का, तुर्कान ए चहलगानी को समाप्त कर दिया। तो चलिए इतना पॉइंट को आप लोग कर लिए होंगे। उसने सिजदा प्रथा और पोबोस प्रथा को चलाया। दोस्तों बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है सिजदा प्रथा और पोबोस प्रथा। दोस्तों बहुत लोग इसका अर्थ नहीं बताते हैं, डायरेक्ट रटवा देते हैं कि इन्होंने सिजदा प्रथा और पोबोस प्रथा को अपनाया। सिजदा प्रथा और पोबोस प्रथा को अपनाया। सिजदा प्रथा का मतलब क्या होता है कि जो शासक होता है यानी कि Iltutmish अपने आप को ईश्वर मानता था और सिजदा प्रथा के अंतर्गत सभी दरबारियों को इनके आगे अपना मस्तक को टेकना होता है, सिजदा प्रथा। और पोबोस प्रथा क्या होता है? पोबोस प्रथा में दोस्तों बताया जाता है कि इन्होंने पोबोस प्रथा के अंतर्गत में बताया था कि जो शासक होता है यानी कि Iltutmish जो होता है वो ईश्वर होता है और ईश्वर का पैर चूमना होता है। तो यानी कि पोबोस प्रथा के अंतर्गत इन्होंने बताया कि इस यानी कि पोबोस प्रथा के अंतर्गत Iltutmish का सभी लोग दरबार में जाते थे, नमन करते थे और पैरों को चूमते थे। तो पोबोस प्रथा समझ में आ गया होगा। और देखते हैं अगले तरफ की ओर। पोबोस प्रथा ये है। अगला क्या है? पारसी त्यौहार। इन्होंने एक पारसी त्यौहार है जिसे नौरोज कहा जाता है, उसको प्रारंभ किया यानी कि उसकी शुरुआत की किसने? यहाँ पर देख सकते हैं Balban ने, गयासुद्दीन Balban ने। इनका पूरा नाम गयासुद्दीन Balban हुआ करता है। तो चलिए अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। Balban ने मंगोलों के आक्रमण से बचाया। आप देख सकते हैं यहाँ पर कि जो पहला मंगोल का आक्रमण हुआ था वह किनके काल शासनकाल में हुआ था। तो आप देखकर बताइएगा कि पहला जो मंगोल का आक्रमण हुआ था वह किनके कार्यकाल में हुआ था। तो आप जानते हैं कि Iltutmish के शासनकाल में पहला आ, क्या हुआ था, मंगोल का आक्रमण। यहाँ मंगोल का आक्रमण हुआ था। तो आप मंगोल के आक्रमण से बचने के लिए इन्होंने कुछ शासक नियुक्त किए, कुछ नीतियाँ नियुक्त की, जिस नीतियों को यहाँ देख सकते हैं। उसने नए सेना दीवान ए अर्ज की स्थापना किया। किसने? Balban ने। मंगोलों से आक्रमण से बचने के लिए, बस ये बेसिक समय समझ लीजिए कि मंगोल से बचने के लिए इन्होंने तो सेना दीवान ए अर्ज की स्थापना किया।
नए सेना की स्थापना किया, दीवान ए अर्ज की। किसने? Balban ने। Balban ने दीवान ए अर्ज की स्थापना किया, जो कि मंगोलों से आक्रमण के लिए बचने के लिए इन्होंने किया था। अब देखिए थोड़ा सा अगले पॉइंट की ओर चलते हैं। क्या है? दरबारी कवि अमीर खुसरो एवं अमीर हसन थे। इनके दरबारी कवि कहा जाता है कि जो अमीर खुसरो थे इन्हीं के दरबारी कवि थे। अमीर खुसरो के संबंध में कहा जाता है कि बहुत ही अच्छे कवि थे। इनके संबंध में थोड़ा सा एक कहानी, छोटे से कहानी शेयर करना चाहता हूँ कि जब ये कौन थे? अमीर खुसरो। अमीर खुसरो ने एक बार जंगल में शिकार करने के लिए गए थे। शिकार करते करते समय इनको बहुत तेज़ी से प्यास लगी थी। तो प्यास लगने के संबंध में इन्होंने एक कुएं के पास आए और कुएं के पास आए तो वहाँ पर चार नारियाँ थी। तो चारों नारियों से कहा कि या हमको पानी पिला दीजिए। तो चारों नारियों ने इनके संबंध में समझा था कि इन्होंने इन्होंने बहुत अच्छे कवि थे। तो उन्होंने कहा कि हमको एक यानी कि हमको एक कविता सुनाइए। चारों नारियों ने अपना अपना एक कविता सुनाने के लिए कहा। तो इनको बहुत तेज़ी से प्यास लगी थी। तो प्यास लगने के पश्चात इन्होंने कहा कि आ, हम यानी कि इनको प्यास इतना तेज़ से लगी थी कि चारों कहानियों या चारों श्लोकों को सुनाने में इनकी प्राण भी जा सकती थी। तो इन्होंने पूछा कि किन किन को सुनना है, किस किस पर सुनना है। तो उन्होंने बताया कि हमें यानी कि हम कविता को सुना देते हैं कि इन्होंने बताया। देखिए क्या है, थोड़ा सा याद कर रहे हैं। हाँ देखिए याद आ गया। इन्होंने एक श्लोक सुनाया और श्लोक था, खीर पकाई जतन से चरखा दिया चलाए, आया कुत्ता खा गया तू बैठी ढोल बजाए। यानी कि चारों नारियों ने अपने अपने शब्द पर यानी अपने अपने अथवा अनुसार, यानी कि किसी ने खिचड़ी पर और किसी ने ढोल पर, किसी ने कुत्ता पर और किसी ने ढोल पर, इस प्रकार से कहानियों श्लोक को सुनने के लिए कहा। तो इन्होंने एक ही शब्द में चारों लोगों का कहा श्लोक को सुना दिया। श्लोक क्या था कि खीर पकाई जतन से चरखा दिया चलाए, आया कुत्ता खा गया तू बैठी ढोल बजाए। यह इनका श्लोक था। इनको कहा जाता है कि बहुत अच्छे दरबारी कवि थे अमीर खुसरो और अमीर हसन, इनके दो दरबारी कवि थे। अब तो अमीर खुसरो को ज़िंदगी में नहीं भूलोगे, एक इनकी एक इनके दरबारी कवि हैं Balban के। दोस्तों आगे है, इनके बाद में एक कैकुबाद आते हैं जो कि अठारह बारह सौ सत्तासी से बारह सौ नब्बे ईस्वी के बीच में दरबार करते हैं। बारह सौ सतासी से बारह सौ नब्बे ईस्वी के बीच में इन्होंने इनका शासन आता है। फिर उनके इनका पुत्र, इनके मरने के बाद में इनका पुत्र क्यूमर्स राजगद्दी पर बैठता है और जो कि पूरे गुलाम वंश का, पूरे गुलाम वंश का क्या है, अंतिम शासक है कौन, क्यूमर्स। पूरे गुलाम वंश का अंतिम शासक कौन है, क्यूमर्स है, जो कि महज तीन चार महीने तक बैठता है राजगद्दी पर। और उनको बैठने के बाद में जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने इनकी हत्या कर कर अपनी एक आ, अपनी एक अलग वंश की स्थापना किया जिसका नाम है खिलजी वंश। खिलजी वंश की स्थापना क्यूमर्स को मारकर गयासुद्दीन जलालुद्दीन फिरोज खिलजी ने किया। तो दोस्तों बस आज के लिए बस इतना ही। I hope आपको वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। यदि दोस्तों वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। दोस्तों चलिए, लाइक तो किए नहीं होंगे जानता हूँ, चलिए कोई बात नहीं है, अच्छी बात है। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आपसे अलविदा चाहता हूँ, आपसे विदा चाहता हूँ। आपका शुभ चिंतक गोपीचंद। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक की ओर। और तब तक के लिए जय Hind, bye bye, thank you, all the best.